नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, आइए आज हम सभी हिचकी को दूर करने के लिए कुछ एक होममेड रेमेडीज़ के बारे में जानते हैं, जिसके सहारे आप अपने हिचकी की बीमारी को दूर कर सकते हैं। नींबू का रस और शहद एक एक चम्मच तथा काला नमक स्वाद के अनुसार मिला करके पीने से हिचकी आना बंद हो जाता है। जी हाँ, मयूर पंख के ऊपर वाले चंद्राकार चांद को दस पंखों को इसके मिट्टी के कुल्हड़ में डालकर ऊपर ढक्कन लगा करके उस पर 250 ग्राम वजन का पत्थर रख दें। उसके बाद इसको अग्नि पर रख दें। एक घंटे के बाद इसको मोर पंख के चंदोवे को निकालकर खरल में पीस करके रख लें। एक पंख चंद्राकार की एक रत्ती की पुड़िया बनाएं। इस प्रकार से तीन पुड़ियाँ शहद से चटाएं, असाध्य हिचकी भी ठीक हो जाएगी। प्याज काट करके एवं धोकर उस पर नमक डालें, फिर इसे खा लें। इस प्रयोग से हिचकी बंद हो जाएगी। कुछ दिन लगातार खाने से पूरा लाभ प्राप्त होगा। मूली के चार पत्ते खाने से हिचकी आना बंद हो जाता है। हिचकी बंद न हो रही हो तो पुदीने के पत्ते या नींबू आपको चूसना होता है। जी हाँ, पुदीने के पत्तों के साथ शक्कर डाल करके भी चबा सकते हैं आप। साबुत उड़द जलते हुए कोयले पर डालें, इसका धुआं सूंघें। इस प्रयोग से नस्य से ही हिचकी आना बंद हो जाती है। जी हाँ, गर्म दूध पीने से हिचकी बंद हो जाती है। यह प्रयोग थकान दूर करने के लिए भी लाभदायक होता है। थोड़ा सा गर्म गर्म घी पी लेने से भी हिचकी आनी बंद हो जाती है। इसके अलावा गन्ने का रस पीने से हिचकी बंद हो जाती है। पुराना सूखा गुड़ पीस करके इसमें पीसी हुई सौंठ मिला करके सूंघने से हिचकियाँ आनी बंद हो जाती हैं। हिचकी चाहे किसी भी कारण से हो, 10 ग्राम राई 250 ग्राम पानी में उबाल लें एवं छान कर गुनगुना रहने पर रोगी को पिलाने से हिचकी आनी बंद हो जाती है। डकार या हिचकी अधिक आती हो तो बाजरे के दाने के बराबर हींग गुड़ या केले में रख करके खाने से लाभ होता है। एक नग काली मिर्च सुई में चुभो करके दीपक की लौ में जलाएं और रोगी को इसका धुआं सुंघाएं। इस प्रयोग से हिचकी बंद हो जाती है और वातजन्य सिर दर्द भी ठीक हो जाता है। प्रतिदिन रसोई में काम आने वाला नमक, काला नमक और सेंधा नमक सभी को बराबर मात्रा में लेकर के पीस लें। इसको आधा चम्मच भर करके मात्रा में लेकर के गर्म पानी से सेवन करें, हिचकी बंद हो जाएगी। सेंधा नमक पानी में घोलकर नाक में टपकाने से भी हिचकी आनी बंद हो जाती है। ताज़ा अदरक के छोटे छोटे टुकड़े करके चूसने से पुरानी एवं नई तथा लगातार उठने वाली समस्त प्रकार की साध्य असाध्य हिचकी दूर हो जाती है। सौंठ को पीसकर दूध में उबालकर पिलाने से भी हिचकी बंद हो जाती है। दो चम्मच प्याज के रस में इतना ही शहद मिलाकर चाटने से कै और हिचकी बंद होती है। केवल शहद चाटने से भी हिचकी आनी बंद हो जाती है। जी हाँ दोस्तों, इसके अलावा खांसी, दमा और हिचकी में छोटी इलायची खाने से लाभ होता है। अगर आपको हिचकी आ रही है तो आप छोटी इलायची खा लीजिए, हिचकी आनी बंद हो जाएगी। तुलसी का रस 12 ग्राम और शहद 6 ग्राम दोनों को मिला करके पीने से हिचकी आना बंद हो जाता है। सोडा पीने से भयंकर हिचकी भी बंद हो जाती है। दालचीनी चबाने से हिचकी आना मिट जाता है। छः माशा ग्वारपाठा के रस में एक माशा सौंठ का चूर्ण मिलाकर के पीने से हिचकी तुरंत बंद हो जाती है। दो रत्ती हीरा हींग मुनक्के में लपेटकर खिलाने से हिचकी आना अवश्य बंद हो जाता है। इसके अलावा पाँच नग बड़ी सुर्ख इलायची छिलका सहित लेकर कूट लें और 250 ग्राम जल में डाल करके खूब उबालें। आधा पानी शेष बचे तब उतार करके छान लें। इसे ठंडा होने पर एक एक घूंट पीने से भयंकर हिचकी भी बंद हो जाती है। इसके अलावा चंदर और धनिया सूंघने से हिचकी बंद हो जाती है। हिचकी आने पर यदि दोनों कानों में उंगलियां डाल ली जाएं तो भी हिचकी आनी बंद हो जाती है। अगर कोई औषधि न मिले आपको उस टाइम पे तो ये सबसे बढ़िया तरीका है कि दोनों कानों में उंगली डाल लीजिए, इससे हिचकी आनी बंद हो जाती है। जी हाँ दोस्तों, तो ये कुछ एक ऐसे घरेलू इलाज थे जिसके सहारे आप अपने हिचकी की समस्या को दूर कर सकते हैं। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक अन्य नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।